नमस्कार आप दीख रहे हैं वनिडिया मैं हूँ आपके साथ प्रशान शर्मा जबसे विराट कोहली को वन्डी टीम की कप्तानी के पट से हटा कर रोहिच शर्मा को पूर्ण रूप से सीमी तोवर का कप्तान बनाया गया है तब से ही इस मामले पर विवाद बढ़ता ही जा रहा है विराट कोहली के समर्थक लगातार BCCI, सौरफ गांगुली और कप्तान रोहिच शर्मा के अलोचनाए कर रही है इस मुद्दे में इस वक्त पूरा देश दो गुटों में बटा हुआ है मगर अब इन सब अलोचनाओ के चलते BCCI के अध्यक्ष सौरफ गांगुली ने भरती सीमित ओवर के कप्तान रोहिच शर्मा का समर्धन किया है और ऐसा बयान जारी किया है जिससे विराट कोहली के फैंस को बिलकुल भी अच्छा नहीं लगेगा सौरफ गांगुली ने एक बातचीत के दौरान कहा कि रोहिच शर्मा एक बहतरीन कप्तान है और तभी सेलेक्टर्स ने उन्हें बैक किया है वो टीम को नई उचायू तक जरूर ले जाएंगे आईपियल में मुंबई इंडियन्स के लिए उनका रिकार्ड जबरदस्त है उन्होंने पांच खिताब जीते हैं कुछ साल पहले उन्होंने एशिया कप में टीम की कप्तानी भी की थी और टीम को जीत दिलाई थी जबकि उस टीम में विराट कूली भी नहीं थी रोहित ने विराट के बिना भी टीम को जीत दिलाई है और इससे पता चलता है कि टीम कितनी मजबूत है रोहित ने बड़े टूर्नमेंट्स में सफलता का सुआच चखा है उनके पास बहतरीन टीम है और उमीद है कि भारती टीम उनकी कप्तानी में काफी सफलता भी हासिल करेगी सौरफ गांगली ने ये बयान पिछले कई दिनों से सूशल मीडिया पर हो रही ट्रोलिंग को देखते हुए दिया है उनके और रोहित शर्मा के बारे में लगातार गलत बातों का सौरफ गांगली ने अपने ही अंदाज में जवाब दिया है बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ